हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे UPPCS में 2012 से 2023 तक के हिस्ट्री के सारे प्रश्न और आज का लेक्चर इस सीरीज का सेट नंबर 3 है। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे। निम्न मंदिरों को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। बृहदेश्वर मंदिर, गंगईकोंड चोलपुरम मंदिर, महाबलीपुरम का तटीय मंदिर, सप्त पैगोडा। सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? तो जो सप्त पैगोडा है ये आपका है 640 से 674 ईस्वी। महाबलीपुरम का तटीय मंदिर ये आपका है 674 से 800 ईस्वी। बृहदेश्वर मंदिर ये बना था राजराज प्रथम के समय, राजराज प्रथम। और जो आपका गंगईकोंड चोलपुरम मंदिर है राजेंद्र प्रथम के समय बना था, राजेंद्र प्रथम। तो सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन डी। सबसे पहले आपका चौथा होगा, फिर आपका तीसरा होगा, फिर पहला होगा और फिर दूसरा होगा। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। हाथी गुम्फा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है? सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए खारवेल। हाथी गुम्फा का अभिलेख किस शासक के विषय में जानकारी का स्रोत है? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा खारवेल। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किन स्थानों से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बागोर। बागोर आपका है राजस्थान में। बागोर कहाँ पे है आपका? राजस्थान में। और इसके अलावा मध्य प्रदेश के एमपी के नर्मदापुरम जिले के निकट, नर्मदापुरम जिले के निकट आदमगढ़ पूरा स्थल से मिला है। आदमगढ़ पूरा स्थल से मिला है, स्थल से मिला है। लेकिन गिवन ऑप्शन में ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा बागौर, जो कि राजस्थान में है और मध्य प्रदेश में नर्मदापुरम जिले के निकट आदमगढ़ पूरा स्थल से मिला है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सूची 1 को सूची 2 से सुमेलित करना है। एक तरफ आपका दिया हुआ है दक्षिण भारत के समुद्रगुप्त के समकालीन नरेश और उनके राज्य धनंजय। तो यहाँ पे धनंजय का क्या हो जाएगा? कुस्तलपुर। इनका राज्य कौन सा था? कुस्तलपुर। तो एक का आपका हो जाएगा तीसरा, एक का आपका हो जाएगा तीसरा। यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। नीलराज अवमुक्त, बी का आपका हो जाएगा पहला, बी का आपका हो जाएगा पहला। उग्रसेन पलक्का, तो सी का आपका हो जाएगा चौथा, सी का आपका हो जाएगा चौथा। विष्णु गोपा कांची, तो डी का आपका हो जाएगा दूसरा, डी का आपका क्या हो जाएगा? डी का आपका हो जाएगा दूसरा। धनंजय कुस्तलपुर, धनंजय कुस्तलपुर, नीलराज अमुक, उग्रसेन पलक्का और विष्णु गोपा कांची। ए का 3 हो जाएगा, बी का पहला, सी का चौथा और डी का दूसरा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न में से सिंधु सभ्यता से संबंधित कौन से केंद्र उत्तर प्रदेश में स्थित है? नीचे दिए गए कोटों में से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो कालीबंगा तो आपका है राजस्थान में, ये आपका है राजस्थान में। लोथल कहाँ पे है? राजस्थान। लोथल कहाँ पे है? गुजरात में है। लोथल गुजरात में है। यूपी में आपका है आलमगीरपुर और हुल्लास। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, तीसरा और चौथा। और आलमगीरपुर यूपी के मेरठ में है आपका, यूपी के ये मेरठ में है। और हुलास है आपका सहारनपुर में। हुलास कहाँ है? सहारनपुर में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, 3 एंड 4। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न में से कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी? तो यहाँ पे ऑप्शन सी भी सही होगा, ऑप्शन डी भी आपका सही होगा, तो दोनों सही है, ठीक है, बोथ सी एंड डी। निम्न में से कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी? तो नाना देसी और MoneyGram, both C and D. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, अयोध्या लेख से। पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए जाने के बारे में जानकारी किस लेख से मिलती है? तो अयोध्या लेख से। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और पुष्यमित्र शुंग कौन थे? तो अंतिम मौर्य शासक जो थे बृहद्रथ, उनके सेनापति थे। अंतिम मौर्य शासक बृहद्रथ के सेनापति थे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे आपका जो अदीना मस्जिद है ये मांडू ना हो के क्या होगा? ये आपका होगा पंडुआ। ये यहाँ पे मांडू ना हो के क्या होगा? पंडुआ चौकी वेस्ट बंगाल में है। कहाँ पे, कौन से स्टेट में? वेस्ट बंगाल में है। तो ये आपका सही सुमेलित नहीं है। बाकी लाल दरवाजा मस्जिद जौनपुर, दाखिल दरवाजा गौर, तीन दरवाजा अहमदाबाद, ये तीनों सही सुमेलित है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, अदीना मस्जिद। यहाँ पे मांडू ना हो क्या होगा? पंडुआ। कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में है। और यह अदीना मस्जिद जो है सिकंदर शाह की कब्र है। ये भी पूछ सकता है एग्जाम में, अदीना मस्जिद जो है यह सिकंदर शाह की कब्र है। तो ये भी आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? ध्रुवदास भगत नामावली ये आपका सही सुमेलित है। नाभादास भक्तमाल ये भी आपका सही सुमेलित है। रसखान रसिक प्रिया ये आपका सही सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। उस्मान चित्रावली ये भी आपका सही सुमेलित है। तो जो रसिक प्रिया है, रसिक प्रिया ये किसकी रचना है? आचार्य केशवदास की रचना है। तो यहाँ पे रसखान ना होगा, क्या होगा? आचार्य केशवदास, आचार्य केशवदास होगा, ना कि रसखान होगा। तो सी आपका सही सुमेलित नहीं है। इसके अलावा आचार्य केशवदास की रचना है रामचंद्रिका कवि प्रिया, रामचंद्रिका पूछ सकते हैं एग्जाम में, रामचंद्रिका कवि प्रिया, कवि प्रिया किनकी रचना है? कवि प्रिया किनकी रचना है? आचार्य केशवदास की। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, या सही सुमेलित नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा गया है। कथन क्या है? मध्यकाल में संगीत पर संस्कृत में लिखी गई अनेक पुस्तकों का फारसी में अनुवाद किया गया। रीजन क्या बता रहा है कि आरंभिक चिश्ती सूफी संत संगीत सभाओं, जिन्हें सभा कहा जाता था, के शौकीन थे। तो यहाँ पे आपका सही आंसर होगा, है तो दोनों सही है, लेकिन कथन ए तथा कारण आर दोनों सही है, किंतु कारण आर कथन ए की व्याख्या नहीं है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है, यह क्या है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। सूबा और परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई था, लेकिन सरकार के समानार्थी नहीं था। मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है। यह चकला शब्द का मतलब क्या हुआ? यह सूबा और परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई था, लेकिन सरकार के समानार्थी नहीं था। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावों को किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा चौथ। सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावों को किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा चौथ। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। दिल्ली में पुराना किला के सामने खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा माहम अनगा। दिल्ली में पुराना किला के सामने खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा माहम अनगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ रियासत दिया हुआ है, दूसरी तरफ उनके शासक। तो देवगिरी शंकरदेव ये आपका सही सुमेलित है। अच्छा, यहाँ से एक और पॉइंट याद रखो आप, देवगिरी के शासक कौन थे? रामचंद्र देव थे, रामचंद्र देव। और इनकी मृत्यु के बाद कौन बना? शंकरदेव बने थे। तो इनकी मृत्यु के बाद कौन बना? शंकरदेव बने। तो पहला आपका सही सुमेलित है। बी क्या है? वारंगल रामचंद्र देव, वारंगल रामचंद्र देव ये आपका सही सुमेलित नहीं है। यहाँ पे आपका होगा रामचंद्र देव तो देवगिरी के शासक थे, वारंगल के कौन थे? तो यहाँ पे होगा प्रताप रुद्रदेव, प्रताप रुद्रदेव, प्रताप रुद्रदेव। तो ये आपका सही सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। बाकी होयसल, वीर बल्लाल ये भी सही सुमेलित है, मदुरा, वीर पांड्या ये भी आपका सही सुमेलित है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। यहाँ पे रामचंद्र देव ना हो क्या होगा? प्रताप रुद्रदेव होगा, क्योंकि रामचंद्र देव देवगिरी के से शासक थे, इनके मृत्यु के बाद शंकर देव बने थे देवगिरी के। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, ये आपका सही सुमेलित नहीं है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित को कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। मुहम्मद शाह, जहांदार शाह, आलमगीर द्वितीय और डी क्या है? अहमद शाह। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? तो जो जहांदार शाह है इनका पीरियड है 1712 से 1713, 1712 से 1713। इसके बाद मुहम्मद शाह जो है, मुहम्मद शाह इनका पीरियड है 1719 से 1748 है। फिर अहमद शाह का पीरियड है 1748 से 1754। और आलमगीर द्वितीय इनका आपका हो जाएगा 1754 से 1759, 1759। तो सबसे पहले आपका बी जहांदार शाह, फिर मुहम्मद शाह, इसके बाद आपका अहमद शाह और फिर आलमगीर द्वितीय। तो सही आंसर क्या होगा? BADC, option B आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें एक को कथन तथा दूसरे को कारण कहा गया है। कथन क्या है? 1946 में मुस्लिम लीग ने कैबिनेट मिशन प्लान के लिए दी गई अपनी स्वीकृति वापस ले ली थी। रीजन क्या है? 1946 में गठित अंतरिम सरकार में मुस्लिम लीग शामिल हुई थी। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा?
ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। कथन ए तथा कारण आर दोनों सही है, परंतु कारण कथन ए की व्याख्या नहीं है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। हंटर आयोग, सैंडलर आयोग, वुड का घोषणा पत्र और सार्जेंट योजना। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अभी से थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। जो वुड घोषणा पत्र है ये आपका आया था 1854 में, 1854 में। इसके बाद आपका जो हंटर आयोग है ये आपका आया था 1882 में, 1882 1882 में। किसके द्वारा? लॉर्ड रिपन के द्वारा। ये भी याद रखना है, लॉर्ड रिपन के द्वारा। फिर जो सैंडलर आयोग है ये आपका 1917 में आया था और जो सार्जेंट योजना है 1944 में, 1944 में। तो सबसे पहले सी वुड का घोषणा पत्र 1854 में, फिर आपका हंटर आयोग 1882 में, फिर आपका सैंडलर आयोग 1917 में और सबसे आखिरी में सार्जेंट योजना 1944 में। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, CABD। और हंटर आयोग किसके द्वारा लाया गया था? तो लॉर्ड रिपन के द्वारा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित नेताओं में से किसने क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, विनायक दामोदर सावरकर। ये तो इजी क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे आपका संथाल 1855, कोल 1831, सी क्या है खासी 1829, अहोम 1815। तो ये आपका गलत है, अहोम 1828 में होगा, तो ये आपका यहाँ पे गलत हो गया। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। यहाँ पे क्या होगा? 1828 होगा। और किनके नेतृत्व में? तो गोमथर कुंवर, ये भी आपको याद रखना है, गोमथर कुंवर के नेतृत्व में, कुंवर के नेतृत्व में, नेतृत्व में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न वायसराय में किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास किया था? तो किसने किया था? लॉर्ड डफरी ने। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। निम्न वायसराय में से किसने कांग्रेस को अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली कहकर उपहास किया था? लॉर्ड डफरी ने। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? संभलपुर सुरेंद्र साई सही सुमेलित है। गंजाम राधाकृष्ण दंडसेना ये भी सही सुमेलित है। सी क्या है? कश्मीर गुलाब सिंह ये भी आपका सही सुमेलित है। लियाकत अली का संबंध लखनऊ से नहीं था, कहाँ से था? इलाहाबाद से था। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। पूछ क्या रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो यहाँ पे लखनऊ ना होगा, क्या होगा? इलाहाबाद होगा, इलाहाबाद या अब क्या बोलेंगे? प्रयागराज, प्रयागराज। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, तो 21 का आपका डी आंसर हो जाएगा। ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य शब्द संदर्भित है, तो गाय के लिए ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस शैलकृत गुफा में 11 सिरों के बोधिसत्व का अंकन मिलता है? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, कन्हेरी। निम्नलिखित में से किस शैलकृत गुफा में 11 सिरों के बोधिसत्व का अंकन मिलता है? तो कन्हेरी में, ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पश्चिमी गोदावरी जिले के गुंटूपल्ली में प्रारंभिक चैत्यगृह और विहार चट्टानों को काटकर बनाए गए हैं। दूसरा क्या है आपका? पूर्वी दक्कन के चैत्य और विहार साधारणतया चट्टानों को काटकर बनाए गए हैं। पूछ क्या रहा है कौन सा सही है, तो यहाँ पे आपका दोनों स्टेटमेंट सही है, पहला भी सही है और दूसरा भी सही है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी 1 तथा 2 दोनों सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सूची 1 को सूची 2 से सुमेलित कीजिए। एक तरफ तीर्थंकर जो है उनका नाम दिया हुआ है और दूसरी तरफ प्रतिमा लक्षण। तो आदिनाथ का आपका हो जाएगा वृषभ, तो एक आपका हो जाएगा, एक आपका हो जाएगा पहला। मल्लीनाथ, मल्लीनाथ का आपका हो जाएगा जल कलश, तो बी का आपका हो जाएगा चौथा, बी का आपका हो जाएगा चौथा। पार्श्वनाथ, सर्पफन, तो सी का आपका हो जाएगा तीसरा, सी का आपका हो जाएगा तीसरा। डी क्या है? संभवनाथ, संभवनाथ का अश्व है, तो डी का आपका हो जाएगा दूसरा, डी का दूसरा। ए का पहला, बी का चौथा, सी का तीसरा, डी का दूसरा। 1 4 3 2 कौन से ऑप्शन में है? ये आपका है 1 4 3 2 ऑप्शन ए में है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 1 4 3 2। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। <clears throat> बराबर पहाड़ी की गुफाओं के विषय में निम्न में से कौन एक सही नहीं है? तो यहाँ पे क्या होगा, पहला जो आपका है बराबर पहाड़ी पर कुल चार गुफाएं है, ये आपका सही है। बी क्या है, 3 गुफाओं की दीवार पर अशोक के अभिलेख उत्कीर्ण है, भी आपका सही है। सी क्या है, ये अभिलेख इन गुफाओं को आजीविकाओं को समर्पित होने का उल्लेख करते हैं, सी भी आपका सही है। डी क्या है, ये अभिलेख ईसा पूर्व 6ठी शताब्दी के है, तो डी आपका यहाँ पे सही सुमेल सही नहीं है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। यहाँ पे क्या होगा, ये आपका तीसरी सदी ईसा पूर्व से है, तीसरी सदी ईसा पूर्व से है, तीसरी सदी ईसा पूर्व से है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और इसका संबंध मौर्य काल से है, मौर्य काल से इसका संबंध है, मौर्य काल से इसका संबंध है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, राजस्थान में। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य महाजनपद स्थित था। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, राजस्थान में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। सूची 1 को सूची 2 से सुमेलित करना है। गंधार कला, तो गंधार कला आपका कुषाण, एक आपका हो जाएगा तीसरा, एक आपका हो जाएगा तीसरा, गंधार कला कुषाण। जूनागढ़ शिलालेख रुद्रदामन प्रथम, तो बी का आपका हो जाएगा चौथा, बी का आपका हो जाएगा चौथा। सी क्या है? मिलिंद पन्हो, मिलिंद पन्हो मिनांडर, तो सी का आपका हो जाएगा पहला, सी का आपका हो जाएगा पहला। और तक्षशिला लेख पतिक, तो डी का आपका हो जाएगा दूसरा। ए का तीसरा, बी का चौथा, सी का पहला, डी का दूसरा। 3 4 1 2 कौन से ऑप्शन में? 3 4 1 2, 3 4 1 2 ऑप्शन सी में है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अकबर के शासनकाल में दक्कन में निम्न पद्धतियों में से कौन सा भू राजस्व वसूली का प्रचलित आधार था? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा, हल की संख्या। अकबर के शासनकाल में दक्कन में निम्न पद्धतियों में से कौन सा भू राजस्व वसूली का प्रचलित आधार था? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। दक्कन की बात हो रही है तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, हल की संख्या। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्न विदेशी यात्रियों में से किसने जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी? सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, फ्रांसिस्को पल्सर्ड। और ये Dutch East India company, Dutch East India के अधिकारी थे। निम्न विदेशी यात्रियों में से किसने जहांगीर के शासनकाल में भारत की यात्रा की थी? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, फ्रांसिस्को पल्सर्ड। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, हुसैन शाह। जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो हुसैन शाह। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। 1303 में काकतीय शासकों की सेना ने निम्न में से किसकी सेना को वारंगल में परास्त किया? तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, अलाउद्दीन खिलजी की सेना को। 1303 में काकतीय शासकों की सेना ने निम्न में से किसकी सेना को वारंगल में परास्त किया? तो अलाउद्दीन खिलजी की सेना को। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा उनके नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। अभिकथन क्या है? ब्रिटिश काल में सामान्यतः भारत का व्यापार संतुलन अनुकूल था। कथन क्या है? धन की निकासी का स्वरूप अप्रतिफलित निर्यात था। तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ए तथा आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? पूछ क्या रहा है? नहीं है। हेक्टर मुनरो बक्सर का युद्ध, ये आपका सही सुमेलित है। लॉर्ड हेस्टिंग्स आंग्ल नेपाल युद्ध, ये भी आपका सही सुमेलित है। लॉर्ड वेलेजली चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, ये भी आपका सही सुमेलित है। डी क्या है? लॉर्ड कॉर्नवालिस तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, ये गलत है। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में लॉर्ड कॉर्नवालिस नहीं होगा, क्या होगा? लॉर्ड यहाँ पे कॉर्नवालिस ना होगा, क्या होगा? लॉर्ड हेस्टिंग्स होगा। यहाँ पे आपका होगा लॉर्ड हेस्टिंग्स, ठीक है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। यहाँ पे कॉर्नवालिस नहीं होगा, क्या होगा? लॉर्ड हेस्टिंग्स होगा। तीन हुआ था आपका प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, उस समय कौन थे? वारेन हेस्टिंग्स थे। सेकंड आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 5 लॉर्ड वेलेजली थे। और तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध में कौन थे? लॉर्ड हेस्टिंग्स थे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पे जो आपका है इसको मूल्यांकन से बाहर कर दिया गया था क्योंकि कोई भी सही सुमेलित नहीं था एग्जैक्ट। जो पाबना विद्रोह था ये आपका था, मैं यहाँ पे सीधे आंसर लिख दे रहा हूँ, 1873 से 1876, ये आपका था पावना विद्रोह। जो दक्कन किसान विद्रोह था ये आपका था 1875, ये आपका सही है 1875। सन्यासी विद्रोह ये आपका था 1763 से 1800 ईस्वी, 1800। और जो आपका कोल विद्रोह था ये आपका था 1831 से 1831 से 1832। तो इसे मूल्यांकन से बाहर कर दिया गया था, एक से ज़्यादा सही थे, सॉरी गलत थे। तो पाबना विद्रोह 1873 से 76, दक्कन किसान विद्रोह 1875, सन्यासी विद्रोह 1763 से सन्यासी विद्रोह 1763 से 1800 ईस्वी और आपका कोल विद्रोह 1831 से 1832। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने 1826 के जूरी अधिनियम का घोर विरोध किया? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, राजा राम मोहन राय ने। निम्नलिखित में से किस समाज सुधारक ने 1826 के जूरी अधिनियम का घोर विरोध किया? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा, राजा राम मोहन राय ने। अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
निम्नलिखित में से किन स्थानों पर डचों ने अपने व्यापारिक अड्डे स्थापित किए? तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी, नागपट्टनम, चिंसूरा, मछलीपट्टनम, सूरत, भरूच, आगरा, कोचीन, अहमदाबाद, पटना। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा एम.ए. जिन्ना ने। स्वतंत्रता पूर्व भारत में निम्नलिखित में से किसने केंद्रीय विधानसभा में स्वराज दल का समर्थन किया था? तो M.A. Jinnah, option A आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। गोपाल कृष्ण गोखले ने किस वर्ष में भारत सेवक मंडल सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की? तो 1905 में। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। और कहाँ पे इन्होंने किया था? पूना में, पूना में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 1942 में। निम्नलिखित में से किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा 1942 में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस केस की समस्त संसार में चर्चा हुई और अभियुक्तों के समर्थन में Albert Einstein, H.G. Wells, Harold Laski तथा रूजवेल्ट ने सहानुभूतिपूर्ण टिप्पणियां की? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा मेरठ षड्यंत्र मुकदमा में। निम्नलिखित में से किस केस की समस्त संसार में चर्चा हुई और अभियुक्तों के समर्थन में Albert Einstein, H.G. Wells, Harold Laski तथा रूजवेल्ट ने सहानुभूतिपूर्ण टिप्पणियां की? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा मेरठ षड्यंत्र मुकदमा में। ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। किसने ईस्ट इंडिया कंपनी के बारे में यह टिप्पणी की कि कंपनी एक असंगति है परंतु यह उस व्यवस्था का भाग है जहां सब कुछ ही असंगत है? तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। सही आंसर आपका होगा Thomas Babington Macaulay. Short में क्या बोलेंगे? मैकाले। शॉर्ट में इसे बोलते हैं TB Macaulay. तो UPPCS ने इसे मूल्यांकन से बाहर निकाल दिया था, लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जी की जगह पे क्या लिख देंगे, टी लिख देंगे, TB Macaulay. ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
नीचे दिए गए कोड का उपयोग करते हुए निम्नलिखित घटनाओं को सही कालानुक्रम से निर्दिष्ट कीजिए। तो यहाँ पे आपका जो चंपारण सत्याग्रह था 1917, अहमदाबाद मिल हड़ताल 1918 और इसके बाद हुआ था खेड़ा किसान आंदोलन, इसके बाद हुआ था अहमदाबाद मिल हड़ताल के बाद, और रॉलेट एक्ट के विरुद्ध सत्याग्रह ये आपका कब हुआ था? 1919 में, 1919 में। तो सही आंसर यहाँ पे क्या होगा? सबसे पहले सबसे पहले चंपारण सत्याग्रह, फिर आपका चौथा हो जाएगा 2 4, फिर 3, फिर 1, 2 4 3 1 आपका सही आंसर होगा। तो कौन से ऑप्शन में है? 2 4 3 1, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 13वें शिलालेख द्वारा कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा 13वें शिलालेख द्वारा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक ही कब्र से 3 मानव कंकाल निकले हैं, तो सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा दमदमा से। एक ही कब्र से 3 मानव कंकाल कहाँ से निकले हैं? दमदमा से। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The roots of ancient India के लेखक थे, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा W A Fairservis. The roots of ancient India के लेखक थे, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा WA fair service. अगले क्वेश्चन पे आते हैं। विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? तो लेखैया, ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा लेखैया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पृथ्वीव्या प्रथम वीर उपाधि थी, तो समुद्रगुप्त की, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। पृथ्वीव्या प्रथम वीर उपाधि थी समुद्रगुप्त की, ऑप्शन ए आपका यहाँ पे सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। विक्रमशिला विहार का संस्थापक कौन था? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा धर्मपाल। विक्रमशिला विहार का संस्थापक कौन था? तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा धर्मपाल। और आखिरी क्वेश्चन पे आते हैं। कृष्णदेव राय ने किस नगर की स्थापना की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा नागलपुर। कृष्णदेव राय ने किस नगर की स्थापना की? तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे सही आंसर होगा नागलपुर। इसके अलावा कृष्णदेव राय ने कौन सी उपाधि धारण की थी? यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, कृष्णदेव राय ने कौन सी उपाधि धारण की थी? तो एक तो आपका हो गया आंध्र भोज, आंध्र भोज, एक आपका हो गया अभिनव भोज, अभिनव भोज एक आपका हो गया आंध्र पितामह, आंध्र पितामह यहाँ लिख दे रहा हूँ मैं, आंध्र पितामह। इसके अलावा इन्होंने हजारा राम और विट्ठल स्वामी नामक मंदिर का निर्माण करवाया था। विट्ठल स्वामी, विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण कराया था। तो ये तो था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल Pratik iq को ज्वाइन कर सकते हैं, Pratik iq current affair को ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।